तो कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थियों आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए, जो आपकी वार्षिक परीक्षा का सेट डी है हिंदी पेपर का, ठीक है, उसका पूरा सॉल्यूशन आज हम देखेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करेंगे स्टार्ट। यही प्रश्न, जी हाँ, यही प्रश्न आपके वार्षिक पेपर में आने वाले हैं। बहुत सारे प्रश्न इन्हीं में से फंसेंगे, आप एक बार जरूर इन पेपरों को देख लीजिएगा, ठीक है। तुलसीदास की रचना है रामचरितमानस। दंतुरित मुस्कान किस कवि की रचना है? नागार्जुन की। जीवन का समग्र चित्रण किसमें होता है? महाकाव्य में। बाल गोविंद भगत गाते समय क्या बजाते थे? खंजड़ी, ठीक है। दूध का दूध और पानी का पानी का क्या अर्थ है? सही न्याय। मैं क्यों लिखता हूं, इसके लेखक का नाम क्या है? अज्ञेय, ठीक है। बिहारी रिक्तिस्थान के प्रमुख कवियों में से एक है। रीतिकाल। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है रति। अलंकार रिक्त स्थान, देखिए अलंकार है आ में अप्रस्तुत कथन के द्वारा प्रस्तुत कथन का बोध कराया जाता है, ठीक है। तो ये अन्योक्ति अलंकार, अन्योक्ति अलंकार। बाल गोविंद भगत रिक्त स्थान के पद गाया करते थे, तो बाल गोविंद भगत जो है कबीर के पद। अर्थ के आधार पर यदि वाक्य की बात करें तो आठ प्रकार के वाक्य होते हैं। भोलानाथ का असली जो नाम था वो क्या था? तारकेश्वर नाथ, तारकेश्वर नाथ। सही जोड़ी है। अब देखिए भवानी प्रसाद मिश्र कवि हैं, तो भवानी प्रसाद मिश्र हैं नई कविता के कवि। काव्य की आत्मा, काव्य की आत्मा कही जाती है रस। कोई भी कई अंकों की वाली रचना, ठीक है, कई अंकों वाली रचना कहलाएगी नाटक। लेखक यशपाल की जो आदत है वो निठल्ले बैठे कल्पना करना, ठीक है, तो ये चौथा हो गया है। जो ईश्वर पर विश्वास करता है, ठीक है, उसके पाप, सॉरी देखिए जो ईश्वर पर विश्वास करता है वो कहलाता है आस्तिक। और धर्म चक्र घुमाने से क्या होता है? पाप धुलते हैं, ठीक है। और अब एक वाक्य में उत्तर है, रीतिकालीन काव्य का मुख्य विषय कौन सा है? रीतिकालीन कवि का जो मुख्य विषय है वो कौन सा है? तो श्रृंगार वर्णन। ये आपका अंतिम सेट चल रहा है, चार सेट मैंने बताए हैं, चार सेट से आपका पूरा पेपर बना हुआ है, बिल्कुल भी आपको चिंता नहीं करनी है, ठीक है। नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी पूरा सॉल्यूशन सहित, ठीक है, ये सभी नहीं है। स्थायी भाव को जगाने वाले तथा उद्दीपित करने वाले कारण क्या कहलाते हैं? ठीक है, तो वो कहलाते हैं विभाव।
मानव जो संस्कृति किस प्रकार की है? अविभाज्य, अविभाज्य, इसका मतलब होता है नहीं टूटने वाली। हाथ मलना का क्या अर्थ है? पछताना। यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास। मधु कांकरिया में कौन सी रचना आपके पाठ्यक्रम में है? साना साना हाथ जोड़ी। चलिए अब है सत्य सत्य। प्रगतिवादी काव्य की का मुख्य विशेष शोषण के प्रति विद्रोह, ठीक है, है तो ये आपका पहला सत्य हो गया। वीर रस का स्थायी भाव क्रोध है, असत्य, ठीक है, उत्साह होता है उसका स्थायी भाव। नेताजी की मूर्ति कस्बे के चौराहे पर लगी हुई थी, बिल्कुल एकदम राइट बात है। भाववाचक क्रिया में क्रिया कर्म के अनुसार होती है, असत्य है, भावनाओं के आधार पर होगी। मैया ने हल्दी पीसकर भोलानाथ के घावों पर थोपी, सत्य। लेखक की प्रति एक रचना श्रेष्ठ होती है, देखिए लेखक की नहीं होती कवि की। यदि पंक्ति चार पंक्तियाँ में से एक पंक्ति भी श्रेष्ठ निकल गई तो कवि की वाह हो जाती, पर लेखक की हर एक रचना श्रेष्ठ होनी नहीं हो पाती, ठीक है। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छः में, क्वेश्चन नंबर सात में देखिए आत्मकथ्य कविता के माध्यम से प्रसाद जी के व्यक्तित्व, ठीक है, की जो झलक मिलती है उसे अपने शब्दों में बताना है। परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण के धनुष टूट जाने में कौन सा तर्क दिए? रीतिकालीन काव्य की किन काव्य धाराओं में विभाजित किया गया? प्रयोगवादी काव्य की विशेषताएं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और मंगलेश डबराल की काव्यगत विशेषताएं, दो बिंदुओं पर देनी, दो रचनाएं हैं, काव्यगत विशेषताएं। मुक्तक काव्य किसे कहते हैं? करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित। रौद्र रस की परिभाषा एक उदाहरण दीजिए। अन्योक्ति अलंकार की परिभाषा, ठीक है। यथा यात्रा वृंत किसे कहते हैं? एक यात्रा वृंत के लेखक का नाम। संस्मरण की परिभाषा लिखिए, ठीक है। खेती बाड़ी से जुड़े ग्रस्त बाल गोविंद भगत अपनी किन चारित्रिक विशेषताओं के कारण साधु कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह है। मन्नू भंडारी स्वयं प्रकाश का साहित्यिक परिचय निम्नलिखित बिंदुओं पर अंकित कीजिए। दो रचनाएं हैं, भाव भाषा शैली है।
सब कुछ जानने वाला और कोई जिसका कोई आकार ना हो, इनके लिए एक शब्द देना है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन नंबर अट्ठारह और ये इसका अथवा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ये इसी का अथवा है। अब देखिए यहाँ से प्रश्न नंबर बीस में एक विज्ञापन लिखना है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस हो गया है ये, ठीक है। इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर इक्कीस के प्रश्न उत्तर है, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बाईस में आपको जन्मदिन के आयोजन पर एक आमंत्रण पत्र लिखना है, शाला त्याग करने पर आपको स्थानांतरण या टीसी का आवेदन पत्र लिखना है और क्वेश्चन नंबर तेईस में आपका निबंध है, ठीक है। तो ये आज मैंने आपको, ठीक है, हिंदी का, ठीक है, हिंदी का कक्षा दसवीं का सेट डी का पेपर पूरा बताया है। इसका सॉल्यूशन भी आपको जल्दी ही उपलब्ध करा दिया जाएगा। चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चारों सेट हो चुके हैं, ये अंतिम पेपर था आपका हिंदी का, तीन पेपर पहले हो चुके हैं। नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाकर देख सकते हैं, या फिर आपको, ठीक है, एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी गई, वहाँ से भी आप इन्हें देख सकते हैं।